टेलीकॉम कंपनियों ने सेलिलर ओपरेटर्स असोसियेशन के माध्यम से च्राय द्वारा कॉल ड्रॉप पर लोगों को कंपनसेशन देने के निर्देश को ठुकराते हुए नियम के खिलाफ हाई कोर्ट में मुकदमा दर्ज करा दिया है जिसके बाद भारत सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के सामने एक रिपोर्ट पेश की जिसके मुताबक देश की पाँच बड़ी टेलीकॉम कंपनिया प्रती दिन धाई सु कोरोड रुपे की कमाई कर रही है पर इतने बड़े मुनाफ़े के बावजूत देश में कॉल रॉप की बड़ती समस्या के निवारण के लिए